सो नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं, अगर आप Google Pay यूज़ करते हैं और Google Pay में जब भी आप अपना अकाउंट बैलेंस चेक करने का ट्राई करते हैं तो आपको एक एरर दिखाता है। मैं आपको दिखा देता हूँ, ये मैं अपना Check Bank Balance है, इसको चेक करने का ट्राई करता हूँ। ये मेरे सामने मेरे अकाउंट बैलेंस आ चुके हैं। इनमें से किसी भी अकाउंट का अगर मैं बैलेंस चेक करूँगा, सपोज के लिए यूनियन बैंक है, इसका मैं अकाउंट बैलेंस चेक करने का ट्राई करूँगा तो मुझे यहाँ पर जो है एरर दिखाएगा। मैं आपको एरर भी दिखाने वाला हूँ, एरर क्या है गाइज। तो यहाँ पर सबमिट पर क्लिक कर देते हैं। आपके सामने जो है आपका अकाउंट बैलेंस तो नहीं आएगा, बट आपके सामने दिखा देगा कुड नॉट चेक बैलेंस। तो आपको करना क्या है आज के वीडियो में आपको बताने वाला हूँ। इस प्रॉब्लम में छुटकारा पाने के लिए आपको डायरेक्टली अपने Google Pay में आ जाना है। देन उसके बाद आपको अपना बैलेंस चेक करने में अगर बार बार प्रॉब्लम आ रही है तो उसको सॉल्व करने के लिए आपको ऊपर की तरफ प्रोफाइल का लोगो देखने को मिल रहा है, तो यहाँ पर प्रोफाइल के लोगो पर क्लिक करिए। यहाँ पर क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह से बैंक अकाउंट दिखाएगा ये आ, कि अपने बैंक अकाउंट, यहाँ पर आपको बैंक अकाउंट पर क्लिक कर लेना है। देन उसके बाद जितने भी बैंक अकाउंट होंगे आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएंगे। मेरे जो दो बैंक अकाउंट हैं यहाँ पर देखने को मिल रहे हैं। मेरे को जिस भी बैंक अकाउंट का बैलेंस चेक करने में प्रॉब्लम आ रही है उसको यहाँ से मैं सेलेक्ट कर लेता हूँ। सेलेक्ट करने के बाद कुछ इस तरह से आपको दिखाएगा ये जितनी भी इन्फॉर्मेशन है। यहाँ पर दो तरीके हैं आपके, दोनों तरीके ही सक्सेसफुल हैं। तो आपको करना क्या है वो भी मैं आपको बता देता हूँ दोनों तरीके। सबसे पहले तो आप ऊपर देख लीजिए, आपको थ्री डॉट देखने को मिल रहा है, थ्री डॉट पर क्लिक करिए। देन उसके बाद यहाँ पर आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा चेंज यूपीआई पिन, तो चेंज यूपीआई पिन पर आपको क्लिक कर देना है। देन उसके बाद यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा enter four G digit old PIN, मतलब आपका जो पुराना पिन है आपको एक बार डाल देना है। तो यहाँ पर अपना पुराना पिन डाल देते हैं। पुराना पिन डालने के बाद यहाँ पर आपको सबमिट पर क्लिक कर देना है। देन उसके बाद यहाँ पर आपको बोल रहा है enter four digit new UPI PIN, मतलब जो भी आप नया यूपीआई पिन बनाना चाहते हैं तो हम अपने हिसाब से जो भी नया पिन होगा वो डाल देते हैं। जो भी मैं रखना चाहता हूँ मैंने डाल दिया। देन उसके बाद यहाँ पर सबमिट पर क्लिक कर देते हैं। देन उसके बाद यहाँ पर आपको दिखा रहा है confirm four digit new UPI PIN, तो यहाँ पर फिर से वही यूपीआई पिन डालना है जो नया आपने बनाया होगा, तो डाल देते हैं। और यहाँ पर नीचे आपको तरफ आपको देखने को मिल रहा है सबमिट, तो आपको सबमिट पर क्लिक कर देना है। तो इतना काम आपको करना है और आपका जो यूपीआई पिन होगा वो चेंज हो जाएगा। न्यू यूपीआई पिन आप चेंज कर सकते हैं ऐसे, और फिर अपना जो बैलेंस चेक कर सकते हैं न्यू यूपीआई पिन के थ्रू। तो ये काम पहला आपको करके देख लेना है। देन उसके बाद अगर आपकी प्रॉब्लम फिर भी सॉल्व नहीं होती है तो उसके बाद आपको क्या करना है वो मैं आपको बता देता हूँ। इसका दूसरा तरीका यहाँ पर आपको देखने को मिल रहा है फॉरगेट यूपीआई पिन, इस पर आपको क्लिक करना है। देन उसके बाद आपको दिखाएगा enter your debit ATM card information, कुछ इस तरह से आपका डेबिट कार्ड होगा। तो यहाँ पर आपकी इन्फॉर्मेशन लिखी मिलेगी, आपको देख सकते हैं। ये का नंबर है, लास्ट के छः नंबर बोल रहा है, सिक्स डिजिट, तो यहाँ पर छः नंबर देख लीजिए। कुछ इस तरह से आपको देखने को मिलेंगे छः नंबर लास्ट के। तो यहाँ पर मैं डाल देता हूँ लास्ट के छः number double zero three three seven eight जो भी है, तो यहाँ पर डालना पड़ेगा आपको, तो मैं डाल देता हूँ।
तो कार्ड नंबर तो हमने डाल दिया है यहाँ पर। देन उसके बाद नीचे आपको दिखा रहा है मंथ और ईयर। मंथ और ईयर भी आपको कार्ड में देखने को मिल जाएंगे। ये आपका मंथ और ईयर होगा और वैलिड जब तक होता है आपका, तो यहाँ पर वैलिड जब तक है वो डाल देना है आपको। तो यहाँ पर डाल देते हैं। सो गाइज़ मैंने मंथ और ईयर भी डाल दिया है। आपको याद रखना है आपका एक्सपायरी डेट जो होती है जब तक आपका वैलिड होता है, जहाँ पर आप देख लीजिए वैलिड जो लास्ट डेट होती है वैलिड जब तक है वो डालना है। देन उसके बाद यहाँ पर आपको ये एरो का निशान इस पर क्लिक कर देना है। यहाँ पर गैदरिंग इन्फॉर्मेशन यहाँ पर दिखा रहा है एंटर सिक्स डिजिट ओटीपी। मेरे मोबाइल पर ओटीपी आया है, मैं ओटीपी डाल देता हूँ। यहाँ पर देख सकते हैं आप, ये मेरा ओटीपी है। ओटीपी मैं डालता हूँ यहाँ पर पचपन सतासठ अड़सठ, पचपन सतासठ अड़सठ। तो यहाँ पर ये हो चुका है। सबमिट कर देते हैं इसको नीचे क्लिक करके। सबमिट पर क्लिक करने के बाद आपको बोल रहा है enter four digit card pin. तो यहाँ पर देख सकते हैं the pin that is manually entered by the card holder using automate teller machine. जो आपका एटीएम पिन होता है, मतलब एटीएम कार्ड है, जैसे मेरा एटीएम कार्ड है, मैं पैसे निकलवाने जाता हूँ तो जो मेरे को पिन डालना पड़ता है वो पिन मैं यहाँ पर डालूँगा। मेरे को डालना पड़ेगा वो पिन, तो मैं डाल देता हूँ। तो मैंने अपना वो जो का एटीएम पिन था वो डाल के मैंने सबमिट कर दिया था गाइस। सबमिट करने के बाद आपके सामने दिखाएगा सेट फोर डिजिट यूपीआई पिन। अब आपको अपने हिसाब से जो भी आपको पिन डालना होगा वो डालना होगा और वो सेट कर लेना है। तो मैं अपने हिसाब से कोई भी पिन सेट कर लेता हूँ। मैंने सेट कर लिया पिन। देन उसके बाद यहाँ पर सबमिट पर क्लिक करना है आपको। सबमिट पर क्लिक करने के बाद दिखा रहा है confirm four digit UPI pin. फिर से आपको यहाँ पर जो है कंफर्म करना होगा सेम पिन। यहाँ पर डालने के बाद फिर से आपको सबमिट पर क्लिक कर देना है। तो यहाँ से आप जैसे ही सबमिट करेंगे आपका जो सक्सेसफुल अपना पिन जो है जनरेट कर पाएंगे। तो ये दूसरा तरीका था। देन उसके बाद आपको क्या करना है, ये तरीका करने के बाद जैसे आप ये सब कर लेते हैं उसके बाद अगर फिर भी आपकी प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होती है देन उसके बाद क्या करना है, आपको ऊपर थ्री डॉट देखने को मिल रहा है, थ्री डॉट पर आइए, यहाँ पर आपको रिमूव अकाउंट देखने को मिल रहा है, रिमूव अकाउंट पर क्लिक कर दीजिए और अपना अकाउंट को रिमूव कर लीजिए और फिर से जो है री ऐड कर लीजिए। तो ये कुछ सॉल्यूशंस थे, तीनों सॉल्यूशंस मैंने आपको बता दिए हैं। अगर आपको फिर भी कोई प्रॉब्लम आती है मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा, मैं आपके लिए कोई सॉल्यूशन लेकर आऊँगा। सो गाइस आज के वीडियो में इतने ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till bye, take care, love you all.